दोस्तो आज मैं आप लोगों को Solid का New Setup Box 6363 दिखाने वाला हूँ दोस्तो फर्स्ट लूक आपको साहिल चैनल लिश्ट यूटूब चैनल पर देखने को मिल रहा है तो दोस्तो Solid का 6363 Setup Box कैसा होता है? किस परकार का होता है? जिसमें कैसे टीवी चैनल चलते हैं इनकी पूरी डिटेल दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा तो दोस्तों सबसे फर्स्ट आप लोग देख सकते हैं Solid Digital IT Box HD S26363 for gaining access to internet and satellite free-to-air MPEG-4 setup box Full HD आपको यहां पर TV चैनल देखने को मिल जाते हैं ABS फ्रीडिश, DT फ्रीडिश और IR sensor आपको ऑफ्सनल लगाने का यहां पर source इस box में दिया गया है इस खलाइमर यह है दोस्तों कि किसी वरकार का अगर इस आपको टालते हैं दोस्तों तो आपके स्टप वॉक्स की सम आपत हो जाती है तो दोस्तों बॉक्स बहुत बढ़ियां बहुत बढ़िया पैकिंग में आपको देखने को मिलता है तो दोस्तों इस बोक्स को हम simply open करें दोस्तो आपको देखने को मिल जाता है और दोस्तो एक एडाप्टर आपको देखने को मिल जाता है अब दोस्तो साहिल चैनल लिष्ट यूटूब चैनल की तरफ से अब आपको भी मिल सकता है दोस्तो फुल एचेडी सेटप बॉक्स बिल्कुल मुफ्त में साथ में दोस्तो 200 तो दोस्तो आप लोगों को बिल्कुल मुफ्त में मिल रहा है तो दोस्तो उसके लिए आपको करना क्या होगा उसके लिए दोस्तो आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को यार सबस्काइब करके बाजू में ये घंटी वाला निसान जो आता है इसे दोस्तों यहां से औल वाले पे सेलेक्ट करना है और दोस्तों इस वीडियो को आपको सेयर कर देना है सभी जगों पे जहां पे आप सेयर कर पाएं अब दोस्तों इस वीडियो को आपको सुरू से लेके आखिर तक देखना है यहां पे हम आप से पूछेंगे चोटा सा सवाल उस सवाल का दोस्तों सही जवाब देने वाले 10 लखी भागिसाली सब्सक्राइबरों को ही दोस्तों मिलेगा फुल एच डी सेट अप बॉक्स अब दोस्तों बॉक्स के एक एक कंटेंट को हम आप लोगों को दिखाएंगे तो दोस्तो यहां पे कुछ इस परकार से आपको यहां पे एडाप्टर देखने को मिल जाता है जो कि आप लोग देख सकते हैं बढ़िया एडाप्टर है बढ़िया क्वाल्टी में आपको एडाप्टर यहां पे देखने को मिल जाता है दोस्तो और इसकी जो पिन है दोस्तो पर दोस्तों आपको यहाँ तो मिल जाती है तो दोस्तों यह एब्लो इसे हम साइट में रखते हैं वहीप दोस्तों आपको एक रिमोट मिल जाता है दोस्तो रिमोट की वी विल्ड क्वालिटी आपको अच्छी ही देखने को मिलती है यहां पर आप लोग यह रिमोट देख सकते हैं दोस्तो यह रिमोट है दोस्तो इस रिमोट में दोस्तो आपको बहुत सारे ऐसे फंसन है दोस्तो जो कि दूसरे रिमोटों में आपको देखन प्रकार से होते हैं दोस्तों इसके पीछे कुछ यहां पे लिखा हुआ है आपको यहां पर देखने को मिल जाती है और यहां पर दोस्तों यह लिखा हुआ है कि आप इसे 3,00,000,000 ताइम्स आप इसे टेस्ट चला सकते हैं पर बटन को तो दोस्तो अच्छा है और quality वेश है ये बहतरीन आपको ये remote देखने को मिल जाता है दोस्तो तो दोस्तो ये तो remote की भात हो गई वहीं पर दोस्तो अब आते हैं अपने main content की तरफ दोस्तो अफना main content दोस्तों यह है शॉलिट का एच्टू एच्टी एच्टू सेटप बॉक्स 6363 अब दोस्तों आप कहो कि इसमें 6363 क्या है यह तो पुराने जैसा है लेकिन नहीं दोस्तों हम आपको दिखा रहे हैं यहां पे देखिए चैनल चैनल प्लस माइनस मिनू ओके वैलूम का बटन यह एक डिस्प्लेइ आपको यहां पे देखने को मिल जाती है तो अच्छी बात है अब दोस्तों आप देख लो यहां पे लिखा हुआ है solid new 6363 आप लोग देख सकते है solid care branding के साथ यहां पे new लिखा हुआ है तो दोस्तों यह एकदम बिल्कुल new setup box है यहां पे दोस्तों आपको solid का hallmark आपको देखने को मिल जाता है जो कि दोस्तों यह original की पहचान है और दोस्तों मैं आपको बता दो बहुत सारे लोग local setup box भी इसे सालिट के नाम से तो दोस्तों ऐसे शे आसे ब्टॉसे से बचे दोस्तों वह ड़म local setup box होते हैं दोस्तों यहां पे आपको IR sensor का option यहां पे देखने को मिल जाता है USB का option आपको यहां पे देखने को मिल जाता है पीछे आपको एक और USB का option देखने को मिल जाता है LNB in, LNB out का option आपको यहां पे देखने को मिल जाता है USB का option देखने को मिल जाता है इसके जो चाइनल्स है इसके जो पूरी डिटेल है वो आज इस वीडियो में हम इंकलूड करेंगे तो चलिए दोस्तों हम आपको वीडियो आगे बढ़ाते हैं दिखाते हैं तो दोस्तों सॉलिड लिखा हुआ कुछ इस परकार से 6363 में आ जाता है और उसके बाद से दोस्त आपको कुछ नहीं करना है आपको बस यहां पर आना है दोस्तों यहां पर और ओल डिलीट कर देना है आपको सभी टीवी चैनलों को दोस्तों यहां पर ओल डिलीट करने के बाद आपको अपनी सेटप बॉक्स में कुछ इस परकार से स्कैनिंग करनी होगी दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि हमारे पास जी सेट पंदरा है और उसके पाद से दोस्तों यहां पर हमें एल इन बी पॉर्ट सेलेक्ट करना होगा और उसके बास से बिलाइण्ट इस्कैन करना होगा FTA येसेप तर इसकरना होगा यहां पर और इसे कर देना है दो canal के अप कि दोस्तों मैं इसके फंसन को भी बताऊंगा सबसे पहले मैं आपको चैनल चला लूँ क्योंकि चैनल चलानी के बाद भी बाद ही आपको यहां पे और भी ज्यादा फंसन देखने को मिलेंगे अभी दोस्तों यहां पे देख सकते हैं एक टीपी आ चुकी है और दोस्तों यह तो आपट लोगों का टाइम ज्यादा नहां लगे अभी दोस्तो देख सकते हैं DJ TV और वीडियो कौन DD Fairies के टीवी चैनल आ चुके हैं दोस्तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं DD Fairies और बंदे गुजरात के जो चैनल से DT Days वाले वो आ चुके हैं अब दोस्तों DT Days के जो मिन चानल है वो आने के लिए तयार हो चुके हैं लेकिन दोस्तों अभी हमारे पास 23 टीवी चानल और 31 टीवी चानल आया हुआ है 34 तो दोस्तों यहांपे देख सकते हैं DT Days के चानल आचुके हैं जिए आन्मोल आचुका है दोस्तों इस्टार उस्सो भी आचुका. जिए आन्मोल शीनेमा भी आचुका है. दोस्तों वहीं भी दोस्तों गलर्स रिष्टे, रिष्टे, सीनेपलेक, सोनी पल और दोस्तों यहाँ पे HDTV चैनल भी आचुके हैं. 178 TV Channel हमारे पास D.D.Fedis के आ चुके हैं दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह सभी TV Channel बिल्कुल मुफ्त हुए यहाँ पर Dish TV सीरी लंका का आपको यहाँ पर फ्रोमो देखने को मिल जाता है दोस्तों यहाँ पर आजाते हैं Dish TV के थूरू यह जू चैनल है दोस्तों जी सलाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है अब दोस्तों यहाँ पर सिग्नल क्वाल्टी यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस परकास से दिखा रहा है यह देख सकते हैं आप लोग बड़ा ही first class दोस्तो इसका interface जो हमें देखने को मिल रहा है दोस्तो बहुत ही बढ़िया देखने को मिल रहा है दोस्तो और color भी दोस्तो इसके बड़ा ही first class आ रहे हैं यहाँ पर यहाँ पर दोस्तो आप लोग देख सकते हैं वंदे गुजरात क का यह देख सकते हैं एक नया चाइनल एड हुआ है आप लोग देख सकते हैं तो खर दोस्तो मेरा चाइनल दिखाने का उद्यस नहीं है हमें यहां पर आप लोगों को टीवी चाया यहां पर जो सेटप बॉक्स के फंसन है उसके बारे मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो यहां पर देख सकते हैं यह सेटप बॉक्स में दोस्तो बहुत अच्छे अच्छे टीवी चैनल आपको देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तो यह तो हो गया दोस्तो सेटप बॉक्स के बारे में और जो चैनल के बारे में अब दोस्तो सबसे पहले आप लोग यहां पर देख सी बेंड तो यह सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं आपको यहाँ पे कोई शेक्शुएंसी डालने की ज़रूत नहीं आप आराम से इसके थुरू ही आप इसके कर सकते हैं मोटर सेटिंग में आपको यहां पे बहुत सार्य सेटिंग आपको देखने को मिल जाती है अगर आपके पास मोटर वालिडीस है तो आप मोटर सेटिंग कर सकते हैं TP लिस्ट है यहां पे TP Add, Remove कर सकते हैं अब दोस्तो आपको अपने Set Finder यानि के आपको अपने मुबाइल को Sat Finder बनाना है तो दोस्तो यहाँ पर यह बहुत अच्छा फंसन है कि आपका TV नीचे रहेगा आपका Setup Box और आपका मोबाइल में TV को अपने setup box को operate कर पाओगे अपने mobile से तो दोस्तों ये setfinder वाला भी option बहुत ही अच्छा यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों ये तो हो गया दोस्तों अब यहाँ पे देख सकते हैं utility में आपको यहाँ पे system information आप लोग देख लीजिए बिल्कुल नया system information है 14.5.2020 का है दोस्तों और 4M flash और ये सारी चीज़े आप लोग पढ़ सकते हैं अच्छी तरीके से full detail के साथ new version में है factory research आपको नहीं करना है software upgrade network setting में आपको यहाँ पे wifi लगाते हैं तो ये पूरा open होगा दोस्तों और उसके बाते इसकन करके आपको wifi से connect करना यूटूब आपको यहां पर देखने को मिल जाता है यहां पर यूटूब यह बड़ी अच्छी बात है यूटूब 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 आइपी टीवी और लैंग्विज देखने को मिल जाता है और भी बहुत सारी डिटेल्स हैं जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ओएस्टी कलर सेटिंग आपको सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाता है सटप बॉक्स की बात करें विल्ड क्वालिटी की बात करें दोस्तो बढ़िया है सब कुछ इसका बैस दोस्तों बाकि दोस्तो इसकर देखने को मिलेंगे यह को हैं और घृट नमबर दे रहक emphasize और ऊपर हो रहा है हमारा वार्ट सब्सक्र कर सकते हैं